तो थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करते हैं कि हम लोग कंडक्टर किसे कहते हैं। आप सबको पता होगा कंडक्टर किसे कहा जाता है। दो substance which allow the electricity to pass through them। कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिसके अंदर से बिजली पास हो जाती है उसे हम लोग क्या बोलेंगे बेटा? कंडक्टर बोलेंगे। अब कंडक्टर हमारे पास दो तरह के होते हैं, first is metallic conductor and second is electrolytic conductor. Metallic conductor के एग्जांपल की अगर मैं कुछ बात करूं, लाइक मेटल्स, मेटल्स क्या होती है? जैसे आयरन है ना, कॉपर या फिर सिल्वर। इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर की अगर मैं बात करता हूं, for example NaCl, KCl, HCl या फिर KBr, ये सब हमारे पास क्या होते हैं बेटा? इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर होते हैं। इनके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करें क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट से रिलेटेड ये पूरा चैप्टर भी रहने वाला है। इस तरफ मैं लिख देता हूं इलेक्ट्रोलाइट, कि इलेक्ट्रोलाइट कहते किसे हैं, बहुत डिटेल में हम लोग बात भी करेंगे, don't worry. Electrolyte किसे कहा जाता है? दो substance which allow the electricity, which allow the electricity to pass through them, pass through them in their aqueous solution, in their aqueous solution on passing electricity. कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस जब आप उसका एक्वस सॉल्यूशन लेते हो या फिर एक्वस सॉल्यूशन के अलावा आप लोग क्या ले सकते हो बेटा, जिनकी मोल्टन फॉर्म भी ले सकते हो, है ना। कोई भी एक सब्सटेंस लिया, मैं आपको एग्जांपल देकर समझा रहा हूं। जैसे कि ये हमारे पास एक कंटेनर है, ठीक है बेटा जी, हमारे पास एक कंटेनर है, इसमें हम लोगों ने एक्वस बनाना है, तो एक्वस बनाना है तो हमने पानी ले लिया, ये हमारे पास पानी है, ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास क्या हो गया, NaCl, ये NaCl है। फिर मैं इसमें रोड्स लगा दूंगा, दो मेटालिक रोड लगा दी और इसको हमने कनेक्ट कर दिया बैटरी से। ये Na positive है और ये Cl negative है। अगर आपको पता हो कि जो प्योर वाटर होता है वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। एक फिल्म याद होगी तुम्हें, थ्री इडियट। थ्री इडियट में क्या था, saline water is a great conductor of electricity, हमें पता था बट उसने अप्लाई किया, कहीं और करंट लग जाता है। तो NaCl है, NaCl का एक्वस सॉल्यूशन लो या फिर उसकी मोल्टन फॉर्म अगर हम करते हैं और उसमें से करंट पास करा करते हैं तब इसमें से करंट पास हो जाता है। अब खास बात क्या है कि इसमें से करंट पास सिर्फ तभी होगा या तो इसका एक्वस सॉल्यूशन हो या फिर इसकी मोल्टन फॉर्म हो। अगर इसकी सॉलिड स्टेट होती है तब इसमें से करंट पास नहीं करवाया जा सकता। चलो आ जाते हैं पॉइंट पे। Metallic Conductor जो होते हैं, जितनी भी मेटल्स हैं वो अच्छे कंडक्टर क्यों होती हैं? क्योंकि उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं।
वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं और उसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी वो कंडक्ट करते हैं। The metals and alloys which conduct electricity due to the flow of free electrons. ये इलेक्ट्रिसिटी क्यों कंडक्ट करती हैं? Due to the flow of free electrons. और ये क्यों भाई? Electrolytic Conductor के अंदर फ्लो ऑफ फ्री आयंस। इसी वजह से बेटा, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन्स की वजह से करंट पास होता है, तो Metallic Conductor का दूसरा नाम आप लोग देखोगे कई जगह पर लिखा होता है, these are also known as electronic conductor. On the other hand electrolytic conductor का दूसरा नाम क्या होता है? क्योंकि इसमें जो करंट पास होता है वो आयंस की वजह से होता है, तो these are also known as, इन्हें क्या बोला जाएगा? इन्हें हम लोग बोल सकते हैं आयनिक कंडक्टर। आगे मूव करते हैं। Flow of electricity takes place without the decomposition of substance. आपने नहीं देखा होगा कि अगर हमें किसी मेटल में से इलेक्ट्रॉन करंट पास कराना है तो उस मेटल का टूटना जरूरी है। टूटना जरूरी है क्या? अगर मेटल टूट गई, अगर कोई तार टूट जाए तब करंट पास थोड़ी ना होता है, फिर तो दिक्कत हो जाती है। ऑन the other hand अगर आपको किसी इलेक्ट्रोलाइट में से करंट पास कराना है, मान के चलो NaCl में से करंट पास कराना है, तो NaCl को का ब्रेकअप होना जरूरी है। अगर वो जुड़े रहेंगे तो उसमें से करंट पास होगा नहीं। Flow of electricity takes place by the decomposition of substance. तो इसमें सिर्फ इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं, there is no flow of matter. यहाँ पर आयंस फ्लो करते हैं, Na positive, Cl negative या जो भी इलेक्ट्रोलाइट है उसका, तो there is flow of matter. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि जो भी Metallic कंडक्टर्स होते हैं, ये आपने ऑब्जर्व भी किया होगा, आजकल गर्मियों का टाइम है तो गर्मियों के टाइम में जो बिजली है वो थोड़ी कम आती है, पावर कट ज्यादा लगते हैं। इसका रीजन क्या होता है कि इलेक्ट्रिसिटी की कंजप्शन बहुत बढ़ जाती है, डिमांड बहुत बढ़ जाती है। इसके अलावा ये मेरे पास मान के समझो कोई मेटेलिक वायर है, मेटल्स के पास क्या होते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स के अलावा पॉजिटिव होल्स भी होते हैं। क्या होते हैं बेटा? Positive holes. इन पॉजिटिव होल्स को हम लोग क्या बोलते हैं? These positive holes are known as kernels. क्या बोलते हैं भैया इनको? कर्नल्स बोलते हैं। ये कर्नल्स वाइब्रेट करते हैं। जब भी टेम्परेचर बढ़ाओगे तो इन कर्नल्स ने क्या करना है? वाइब्रेट करना है। और जब ये वाइब्रेट करेंगे तो हिंड्रेंस प्रोड्यूस करते हैं to the flow of electricity, रुकावट पैदा करते हैं इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो के अंदर। यही बात यहाँ पर लिखी गई है। और इसी वजह से मेटालिक कंडक्टर्स की जो कंडक्टिविटी होती है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है, वो घट जाती है जब भी टेम्परेचर बढ़ता है। क्या लिखा गया है? The electrical conduction decreases with the increase of temperature. This is because kernels start vibrating, which produce hindrance, बोले तो रुकावट, in the flow of electrons. On the other hand कोई इलेक्ट्रोलाइट है, मान के चलो NaCl, उसको पानी में डालो और उसको गर्म करोगे तो जल्दी जल्दी आयंस इधर उधर भागेंगे, बहुत ज्यादा आयंस टूटेंगे, है ना। उनकी एक तो मोबिलिटी बढ़ जाती है, मोबिलिटी मींस मूव करने की स्पीड, है ना। इसके अलावा उनके डिसोसिएशन भी बढ़ जाती है, रेट ऑफ डिसोसिएशन मतलब बहुत ज्यादा आयंस बढ़ जाते हैं। यही लिखा गया है, the electrical conduction increases with increase of temperature. और क्यों है ऐसा? This is due to the increase in dissociation of ions. एक इंपॉर्टेंट बात लिखी गई है बेटा, ionic solids are bad conductor in solid state. अगर आप लोहे का नहीं, नमक का एक पत्थर लो, उसे बोलते हैं सेंधा नमक बोलते हैं शायद, है ना। हमारी साइड सेंधा नमक बोलते हैं, तुम्हारी साइड क्या बोलते हैं तुम कमेंट्स में बता देना, है ना। वो भारी सा नमक है। अगर आप उसके एक साइड करंट लगाओ और इस तरफ हाथ लगाओ तो करंट नहीं लगेगा। आज ये ट्राई करूंगा सर, ऐसा नहीं है कि नमक को पानी में भिगो के लाओगे और फिर इधर हाथ लगाओगे और बाल खड़े हो जाए और क्या पता नरकवासी भी हो जाओ, मत करना, ठीक है। मतलब किसी और से वो टेस्टर जो होता है पेचकस, उससे चेक कर लेना, अपने पे मत किया करो experiment. Come to the point, solid state में ये बैड कंडक्टर होते हैं। रीजन क्या है? देखिए सॉलिड स्टेट में NaCl जो है वो इस तरह से जुड़ा रहेगा, इसमें फ्री आयंस नहीं है, और जब इसमें से फ्री आयंस नहीं है तो ये अच्छा कंडक्टर भी हो नहीं सकता। क्यों? But are good conductor in molten state as their solution in water contains cations and anions. Clear है? Depending upon ionization, extent of ionization, electrolytes are of two types. Electrolytes किसे कहते हैं बेटा? जो डिसोशिएट हो जाते हैं। इलेक्ट्रोलाइट की कई सारी डेफिनेशन है। इलेक्ट्रोलाइट किसे कहते हैं? Those substance which dissociate into ions in their aqueous solution, on passing electricity. कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो टूट जाएगा किसके अंदर? आयंस के अंदर, उसके एक्वस सॉल्यूशन में से जब हम इलेक्ट्रिसिटी पास कराएंगे तो हमारे पास दो तरह के सब्सटेंस निकल के आते हैं भैया। कौन कौन से? पहला होता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, दूसरा होता है वीक इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट किसे कहेंगे? कोई भी वो सब्सटेंस जो आयंस के अंदर टूट जाए। मान के चलो ये हमने सब्सटेंस ले लिया और ये पूरे का पूरा ही आयंस के अंदर डिसोसिएट हो जाता है, कंप्लीटली डिसोसिएट हो गया, तो हम इसको बोलेंगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। अगर कोई सब्सटेंस है जिसका बहुत थोड़ा सा पोर्शन ही आयंस के अंदर डिसोसिएट हुआ, आप पानी डालोगे फिर डिसोसिएट थोड़ा सा कर पाओगे, फिर पानी डालोगे फिर थोड़ा सा डिसोसिएट कर पाओगे, तो उसे हम लोग बोलते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं? जो स्टार्टिंग में ही पूरे ब्रेकडाउन हो जाते हैं। लिखा गया है those electrolytes which are fully ionized, है ना। और ये क्या होता है, which are not fully ionized. Simple words में दूसरी definition, which dissociate completely, which dissociate partially. जितने भी स्ट्रॉन्ग एसिड है, जितने भी स्ट्रॉन्ग बेस है, जितने भी सॉल्ट होते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड बेस के, वो सब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हैं। Weak electrolyte, weak acid, weak base. Example के तौर पे देखो, स्ट्रॉन्ग एसिड क्या है, HCl, H2SO4, HNO3। Strong base क्या है, NaOH, KOH। Salts NaCl, Na2SO4, KNO3। Weak में क्या आ जाएगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये एक बेस है, वीक बेस है, है ना, CH3COOH। Organic acid या ऑर्गेनिक बेस, जो भी ऑर्गेनिक एसिड जैसे methanoic acid, ethanoic acid, propanoic acid, ये ओइक एसिड वाली फैमिली, ये सब वीक इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, ठीक है। वीक बेस क्या होते हैं, जैसे अमाइंस वाले जो होते हैं, नाइट्रोजन जहां पर लगाया जाता है मोस्टली, नाइट्रोजन तो सर उसमें भी था, NH2 जैसी फैमिली हो जाती है, ऑर्गेनिक सब्सटेंस जो हो जाते हैं वो सब वीक इलेक्ट्रोलाइट। अच्छा, एक और सब्सटेंस होते हैं नॉन इलेक्ट्रोलाइट। एक सब्सटेंस को पानी में डाला, करंट पास कराया, वो आयंस में टूट गया, तो वो इलेक्ट्रोलाइट है। एक सब्सटेंस को पानी में डाला, वो आयंस में नहीं टूटा करंट पास कराने पे, तो उस सब्सटेंस को हम लोग क्या बोल देंगे बेटा, non electrolyte. Those substance which do not dissociate into ions in aqueous solution and thus do not conduct electricity. इसी वजह से इनमें से इलेक्ट्रिसिटी भी कंडक्ट हो नहीं सकती। एग्जाम्पल के तौर पे बात करें तो sucrose, glucose, carbon tetrachloride, benzene, ये सब ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनके अंदर से बिजली पास नहीं हो पाती है और ये आयंस में भी टूटते नहीं है। सर जी मेरे घर में प्योर पानी आवे जी, मैंने उसमें करंट लगा के देखा था, उसमें तो बिजली पास हो गई थी, मेरे करंट लग गया था, और आप तो बोल रहे हो कि प्योर वाटर जो होता है उसमें बिजली पास ही नहीं होती। मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ, pure water is a bad conductor of electricity. जो तुम्हारे घर में पानी आता है वो पाइप्स के थ्रू आता है, है ना, लोहे की हो सकती है, प्लास्टिक की हो सकती है, और भी कुछ, धरती से वो पानी ऊपर पहुंचता है जहां से भी, तो बहुत सारे आयंस उसके अंदर डिफॉल्ट होते हैं, ठीक है ना। इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ कि इसको ऐसे खुद की बॉडी में ट्राई मत कर लेना, बड़ा तेज सा झटका लगता है अगर किसी को करंट का झटका से पहले लगा हो तो। चलो आगे मूव करते हैं बेटा। नेक्स्ट है भाई हमारे पास factors influencing the electrolytic conduction. वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो इलेक्ट्रोलाइट्स की कंडक्शन को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहले है हमारे पास नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, किसमें से ज्यादा करंट पास होगा? ऑब्वियस सी बात है कि जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को उसमें नंबर ऑफ आयंस ज्यादा होंगे, जितने ज्यादा आयंस होंगे उतना ही ज्यादा उसमें से करंट भी पास होगा। यही हम लोगों ने लिखा है, larger the number of ions more is conductance, so strong electrolyte which are fully ionized conduct more electricity than weak electrolyte. आगे आ जाओ, नेचर ऑफ सॉल्वेंट। नमक में से करंट पास हो सकता है, हमें पता है, है ना। तो नमक को एक बार पानी में डाल दो और एक बार बेंजीन में डाल दो। बेंजीन is organic solvent जो कि नॉन पोलर नेचर का है। अब जो नमक है वो पानी में घुल जाएगा, पानी में वो आयंस बनाएगा, आयंस बनाएगा तो अच्छा कंडक्टर होगा। On the other hand benzene non polar है, नमक बेंजीन में नहीं घुलेगा, घुलेगा नहीं, आयंस नहीं बनेंगे, और जब आयंस नहीं बनेंगे तो अच्छा कंडक्टर भी नहीं होगा। यही बात लिखी गई है, the electrolyte ionize in water but not in organic solvent like benzene, because water is polar in nature, benzene is non-polar in nature. So electrolytic conductance increases in polar solvent. याद रखिए, अगर दो सॉल्वेंट है, इलेक्ट्रोलाइट पोलर सॉल्वेंट में मजे करेगा। पोलर किसे कहते हैं? जिसपे चार्ज अपीयर हो सकते हैं। नमक पे भी चार्ज आता है Na positive Cl negative, पानी पे भी चार्ज हो सकता है H positive OH negative. तो पोलर पोलर वाला सीन। आगे मूव करते हैं डाइल्यूशन। डाइल्यूशन का मतलब क्या होता है? पानी डाल, ठीक है। अब आप पानी डालते जा रहे हो। अच्छा, डाइल्यूशन किसके लिए बढ़िया है? वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए बढ़िया है, स्ट्रॉन्ग के लिए नहीं। क्यों सर? क्योंकि देखो यार, डाइल्यूशन का मतलब आप पानी डालोगे, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट जो स्टार्टिंग में डिसोसिएट हो चुके हैं, आप उसमें और पानी डालोगे तो नंबर ऑफ आयंस तो नहीं बढ़ सकते, या बढ़ सकते हैं? क्योंकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट तो स्टार्टिंग में जितने आयंस बनने थे वो बन चुके। आप उसके बाद अगर पानी डालते जाओगे डालते जाओगे, आयंस पे फर्क नहीं पड़ेगा, नंबर ऑफ आयंस पे फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ उनके बीच का स्पेस बढ़ेगा। तो जो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस है वो सेम रहेगी या इवन कम होने लगेगी। ऑन the other hand अगर मैं बात करता हूँ वीक इलेक्ट्रोलाइट की, इस पे डिटेल में हम आगे भी बात करेंगे। डाइल्यूशन वाले पॉइंट को इतना मत समझिए कि सर तो बहुत कम बता रहे हो, बहुत डिटेल में हम लोग इस बारे में नेक्स्ट बात करेंगे, ग्राफ भी आएगा इस पे आगे इसी चैप्टर में। वीक इलेक्ट्रोलाइट के साथ क्या फंडा है, मैंने आपको बताया था weak electrolyte which dissociate partially. अब उसमें मैं जितना पानी डालता जाऊंगा आयंस बनते जाएंगे, पानी डालता जाऊंगा आयंस बनते जाएंगे, तो बार बार नंबर ऑफ आयंस बढ़ रहे हैं, तो इस वजह से इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस बढ़ जाती है in case of weak electrolyte on dilution. यही बात लिखी गई है, as dilution increases the number of ions of a weak electrolyte as well as their speed increases, so conductance also increases. Next is temperature. Temperature वाला पॉइंट हमने बहुत डिटेल में जस्ट अभी पढ़ा है कि अगर आप कभी टेम्परेचर बढ़ाओगे, टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होगा बुलबुलो, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बढ़ेगी, है ना, उनकी मोबिलिटी बढ़ेगी, उनकी मूव करने की स्पीड भी बढ़ जाएगी, भैया एनर्जी आ जाएगी ना, फास्ट फास्ट भागेंगे, है ना, और फास्ट फास्ट भागेंगे तो वहां पर जो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस है वो बढ़ जाएगी। As the temperature increases the conductance also increases because the dissociation of electrolyte increases. Clear है? आगे है solvation, solvation, hydration, solute solvent attraction. मैं इसको समझाता हूं। सोल्वेशन, सोल्वेशन या फिर इसको सोल्यूट सॉल्वेंट अट्रैक्शन बोल सकते हैं। देखो बेटा, आयंस का काम है मूव करना। अगर वो बढ़िया से मूव करेंगे, बढ़िया से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी, अगर वो मूव नहीं करेंगे तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होगी। अब अगर कहीं पर ग्रेटर is the solvation, जितनी ज्यादा सोल्वेशन होगी, जितनी ज्यादा सोल्यूट सॉल्वेंट एक दूसरे से प्रेम करेंगे। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ बाबू सोना के चक्कर में मत पड़ो, क्योंकि तुम्हें अभी प्यार करना है बुक्स से, बट तुम प्यार कर रहे हो प्रोजेक्ट जेंडर से, कभी नहीं करे क्या, कभी तो कर लेना, अभी कैरियर पे ध्यान दो, ठीक है। जब आप उस तरफ अपने अट्रैक्शन को लेके जाओगे तो इस तरफ आप आगे मूव नहीं कर पाओगे। सेम यहां पर है, सोल्यूट सॉल्वेंट एक दूसरे से प्यार करने लगे तो मूव करना उन्होंने बंद कर दिया, और जब उन्होंने मूव करना बंद कर दिया तो बिजली वहां से पास ही नहीं हो पाई, है ना। आयन को बोला गया बिजली लेके जा, बट वो तो पानी के साथ प्यार निभा रहा है, लव you to baby, आपने खाना खा लिया था, नहीं बनेगी बात। याद रखिए, greater is the solvation, lower will be electrolytic conductance. Clear है बेटा? तो ये हमारा पॉइंट हो गया कंडक्टर एंड कंडक्टेंस वाला। क्लियर होगा सबको?